आज हम बनाएंगे सूपर मॉइस्ट और यमी चॉकलेट केक, नमस्कार सुनालिका गॉमे किचिन में आपका स्वागर्थ है, यह चॉकलेट केक हमने बिना अवन का बनाया है और यह बहुत है जादा स्पाउजी फ्लफी और यमी बना है, यह देखे कितना स्वादिस्ट यह क तो इसी तरह की नई रसेपीस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर से दबाएं आए शुरू करते हैं सबसे पहले बटर को लेने से तो बटर को हमने रूम टेपरेचर पे कर लिया था ये नॉर्मल सॉल्टेट बटर है 100 ग्राम का इसको अच्छे स नहीं मिलाएंगे और वैनिला एसनस मिलाएंगे तो चीनी डालके उसको एक वार मिला ले उसके बाद वैनिला एसनस डालेंगे इसको भी अच्छे से मिला ले आप ये बटर आपको बीच-वीच में करडल होता हुआ दिखेगा लेकिन इससे परिशान होने की कोई बात नहीं वो बाद में अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो चॉकलेट और गर्म दूद को हमने यहाँ पे मिलाया है उसी दूद में से थो बहुत बढ़िया से मिक्स हो गया है तो इसको अब हम जो हमारे दूद और बटर वाला बैटर है उसमें मिला देंगे हम गीले सामगरी को पहले मिलाकर रख रहे हैं सुखी सामगरी हम बाद में मिलाएंगे तो इन दोनों को साथ में बढ़िया से मिला ले ये गरम है और इस इस पे हम बाकी सामगरी एड करेंगे तो एक छनी ले लेंगे उसको डाल दे उस पर मैदा डाले मैदा यहां पर हमने दो कप लिया है जो वेट वाइस करीब 200 ग्राम होगा और यहां पर तीन चमच हमने कोको पौडर लिया है करीब 15 ग्राम कोको पौडर है बेकिंग पौडर एक चमच और बेकिंग सोडा आधा चमच लिया है अब इसको बढ़िया से आप छान ले और इससे एर बबल्स बहुत अच्छी से चला जाता है बैटर में तो आपको जादा फेट्टी के जुरुत नहीं पढ़ती और साथी साथ मैदे में अगर कोई अशुद्धी हो तो वो भी बाहर चलाता है तो इसको धीरे धीरे टैप करते हुए डाल दे यह दिखे बिल्कुल बढ़िया से आ गया है तो अब हलके हाथ से इसको हम मिलाना शुरू करेंगे तो विसक की सहता से इसको हलके हाथ से पहले मिलाए जुरुत पढ़ने पर हम इसमें बीच विच में बढ़िया आ रहा है यह बहुत अच्छा बनने वाला है तो अब थोड़ा से यह बैटर गाढ़ा हो गया है तो इसमें अब हमने जो गरम दूद लिया था उसको फिर से थोड़ी सी मातरा डाल कर मिलाएंगे एक साथ बहुत जादा ना मिलाए इससे बैटर का जो बैटर की क तो फिर से गरम दूद मिलाएंगे दूद का टेमपरेचर थोड़ा वाम या गरम वाले साइड पे ही रखें इससे आपका बैटर बहुत अच्छे से मिक्स होगा तो इसको आप मिलाए अब करीब चार से पांच मिनट तक इसको बढ़िया से विस्क करें ताकि अच्छे से फोमी हो जाए तो इसको हमें बहुत बढ़िया से मिक्स करना है यह इस तरह सा स्मूथ टेक्च्चर वाला बैटर हमें बनाना है अभी थोड़ा और मिक्स करने की ज़रूरत है इस बीच हम एक पैन जो हमने केक बनाने के लिए लिया है यह आठ इंच का पैन है इसको अच्छे से ग्रीज कर लेंगे बटर से थोड़े से उचे किनारो वाला हमने लिया है चिकने किनारो वाला ताकि आसानी से इससे केक निकल जाए और साथी साथ केक फूल कर अपने तो इसको अच्छे से ग्रीज करके साइड रख ले अब एक कूकर हमने लिया है जिसको हम मीडियम हीट पर चरहा देंगे और इस कूकर में हम नमक डाल देंगे तो थोड़ा सा नमक हमने लिया है एक कटोड़ी के असपस इस नमक को आप रियूस कर सकते हैं बेकिंग में या खाना बनाने में भी इसलिए इसको डालने से टेंपरेचर इवन रहता है कूकर के अंदर और बहुत अच्छा हीट होता है उसमें एक स्टैंड डाल ले अब धकल लगाकर इसको प्रिहीट करते हैं आज यहां पर मीडियम है इस विच हम जब तक वो प्रिहीट हो रहा है बैटर को थोड़ा सा और मिला लेते हैं बिल्कुल स्मूथ टेक्शर वाला बैटर हमें चाहिए यह अब बिल्कुल बढ़िय यह देखे कितना बढ़िया देखने में लग रहा है तो अब हमने जो पैन को ग्रीज किया था उसमें थोरा सा मैदा डालके डस्ट कर लेंगे आपके पास कोको पाउडर हो तो आप वह भी डालके इसको से डस्ट कर सकते हैं इसे कलर बहुत अच्छा आता है मेरे पास कोको नहीं था तो हमने मैदा यहां पर डाल लिया तो इसके बाद इसको डालने के वाद आप जो बैटर है उसको डाल दें सारे बैटर को एक साथ डाल दें यह बहुत ही बढ़िया बैटर रेडी हुआ है इसको अच्छे से स्प्रेड कर दें इसको थोरा सा टैप कर ले ताकि ज अब हमारा जो कुकर है वह बढ़िया से गरम हो चुका है तो फटा फट इसके अंदर डालकर हम पैक कर देंगे तो साब्धानी पुरवक इसको डाले और इसको बंद करें इसमें कुकर की सीटी को हटा दे और गैस को अब हम थोड़ा कम कर देंगे तो अभी तक हमारा जो मीडियम हीट पे गैस था है इसको हमने लो लेवल पे कर दिया है अब इस हीट पर हम इसको करीब करीब 42-42 मिनिट के तक पकाएंगे तो ये करीब 40 मिनिट के बाद हमारा जो केक है बिल्कुल बढ़िया से रेडी हो गया ये फूल कर अपने साइज का डबल हो गया है और ये बहुत सुंदर दिख रहा है तो इसको ठक कर थोड़ा ठंडा होने दे उसके बाद हम पलटेंगे तो जब ये थोड़ा वाम है तब हमने इसको पलट लिया है अब ये पूरी तरह से ठंडा नहीं हुआ है अब इसको रैक पर ठंडा होने के लिए छोड़ दें ये देखिए कितना बढ़िया और स्पॉंजी केक रेडी हुआ है ये जो वाइट बैचिस है ये पैचिस पर आ गया है वो मैदे का है कोकु पॉटर डालने से वो पैचिस नहीं आता अब एक बड फिर से एक चोथाई कप गरम दूद हमने डाल लिया है अब इसको अच्छे से मिलाए जुरुत परे तो डबल ब्रॉयलर की सहता से आप इसको गरम करके मिक्स करें एक गरम पानी के पतीले में इसको डाल लें और तब मिक्स करें ये बहुत बढ़िया से हमारा ये गनाश ब तो ऑपर के लेयर को हम थोड़ा सा हटा देंगे तक इसमें गनाश का बढ़ीया से लेयर आए आप चाहे तो नबहाएं इसको ये देखिए कितना बढ़िया स्पॉंजी के बनाए है है अब इसको थोड़ा से ऊपर हो प्री से तक को समतल कर लेते हैं तो ये जो शेविंग स हम बाद में केक डेकोरेशन में यूज करेंगे एक नाइफ को केक के नीचे डाले और जो गनाश हमने बनाया था वो रैक के उपर रखके नीचे एक प्लेट डाले और उसके बाद गनाश को केक के उपर डाले अच्छे से स्प्रेड करें जो भी एक्स्ट्रा चॉकलेट है इस केक हमारा सेट हो जाएगा अब इसको अच्छे से जब हमने डाल लिया है तो गरीब आदे गंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे और आदे गंटे बाद इसको हम निकाल लेंगे ये देखे कितना बड़िया ग्लेज आया है केक पे अब थोड़ी से गार्नेशिंग कर लेते हैं तो पहले टिशु पेपर लगा दें साइड में आपने पसंद से डिजाइन बना सकते हैं हाँ पे हमने जो चॉकलेट केक का क्रमबल था वो डाल लिया है अब जब चारु तरफ से अच्छे से चिपक गया है तो हलके हाथों से ये और इसको एडिबल पर्ल से आप डेकोरेट कर लें ये देखिए बहुत ही बढ़िया केक तयार है बहुत ही जादा सुन्दर और स्वादिस्ट दिख रहा है इसको काट कर दिखा देते हैं कि ये अंदर से कैसा बना है तो ये बहुत ही जादा फ्लफी, सॉफ्ट और कि ये अंदर बहुत ही बहुत ही जाद लेकि ख्लफीर बहुत हृच् усп